नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BHU पाठशाला के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म में। मैं हूं आदित्य सिंह। आज हम Top 700 MCQs Series जो चल रही है उसके फिफ्थ वीडियो में अगले 20 प्रश्नों को देखेंगे, उनके आंसर्स को देखेंगे और उसी के साथ साथ सॉल्यूशंस को भी देखेंगे। तो आप सबको पता होगा ये सीरीज़ बिल्कुल बाइलिंगुअल चल रही है और इसी के साथ साथ इसका पीडीएफ आपको जो है वो BHU पाठशाला ऐप पे मिल रहा है। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम स्टार्ट करते हैं। ऑलरेडी आपको पता है कि ये जो सीरीज है BHU, AU, JMI, AMU, DU और इसी के साथ साथ हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसे जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके एंट्रेंस एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, particularly GK and GS section में। और इसी के साथ साथ इसमें हम पूरे पूरे करंट अफेयर्स भी कवर कर रहे हैं, तो आपको बिल्कुल भी इस सीरीज़ को स्किप नहीं करना है, बिल्कुल अच्छे से देखना है इसको और बिल्कुल कंसंट्रेशन के साथ देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि लास्ट वीडियो में मैंने कुछ आपसे क्वेश्चन पूछे थे, उसका आंसर भी कुछ लोगों ने दिया हुआ है। जैसे बहुत सारे आंसर्स बहुत अच्छे आए थे और वो मैं आंसर्स रिपीट भी करना चाहूँगा। इसरो की स्थापना कब हुई थी? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी स्थापना। उसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं डॉक्टर के सिवन जी और वर्तमान में हमारे आर्मी चीफ हैं मनोज मुकुंद नरवाणे जी। और उसी के साथ साथ हमने ये पूछा था कि फ्रांस की करेंसी क्या थी यूरो के पहले, वर्तमान में यूरो है, यूरो के पहले क्या थी? तो वो थी फ्रेंच फ्रैंक थी। और वर्तमान में भारत में बुलेट ट्रेन जो है किस दो शहरों के बीच में चलाई जाएगी? तो मुंबई और अहमदाबाद के बीच में। ये अभी प्रस्तावित है, 2023 तक पूरा होने के आसार हैं इसके। जापान के एम्बेसी ने, दूतावास ने बात कही हुई है। मुरादाबाद को किस रूप में फेमस है या किस, यूँ कहें कि किस नाम से जाना जाता है? तो वो ब्रास हैंडीक्राफ्ट के रूप में जाना जाता है। ठीक है, मैं रिपीट करता हूँ, ब्रास हैंडीक्राफ्ट के रूप में जाना जाता है। और मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया, तो मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है कानपुर को। और ESA जो है वो क्या है कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी है, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस में है। और पेरिस जो है वो किसकी राजधानी है? तो पेरिस राजधानी है आपकी फ्रांस की। ठीक है, ये सारे आपके फैक्ट बिल्कुल क्लियर हो चुके हैं। तो चलिए अब हम अपने आज के प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, the annual event of Bharat Parv was organised in the last week of January by which ministry. Bharat Parv का वार्षिक कार्यक्रम जनवरी के अंतिम सप्ताह में किस मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है। और इसी के साथ साथ मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि नेशनल टूरिज्म डे कब मनाया जाता है, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आप ये जानिए कि इसके जो वर्तमान में मंत्री कौन है, जी किशन रेड्डी जी हैं। और एक और मंत्री यानी कि एक और मंत्रालय के वो मंत्री हैं जी किशन रेड्डी जी जो हैं वो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के भी मंत्री हैं। और यहाँ पे होम मिनिस्ट्री की बात करी जाए तो वर्तमान में अमित शाह जी जो हैं, जो हमारे वो क्या हैं, होम मिनिस्टर हैं। और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की बात की जाए तो वर्तमान में कौन है, राइट now Dharmendra प्रधान जो हैं वो क्या हैं, वो हमारे वर्तमान में शिक्षा मंत्री या एजुकेशन मिनिस्टर हैं। अगले अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे सीरीज का एटी सेकेंड क्वेश्चन है, which state has become the first ever state of India to have two expressway air strips. कौन सा राज्य भारत का पहला राज्य बन गया जिसके पास या जिसमें दो एक्सप्रेसवे हवाई पट्टी है, जहां पे कभी भी जो है इमरजेंसी लैंडिंग हो सकती है या फिर टेक ऑफ हो सकता है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका? उत्तर प्रदेश होगा। और उत्तर प्रदेश में ये दो एक्सप्रेसवे एयर स्ट्रिप्स हैं और उत्तर प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री सीएम योगी आदित्यनाथ जी हैं और गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। वेस्ट बंगाल के बारे में बात करें, गवर्नर हैं यहाँ के जगदीप धनखड़ जी और यहाँ की जो मुख्यमंत्री हैं वो दीदी के नाम से फेमस हैं ममता बनर्जी जी। उड़ीसा की राजधानी जो है वो कहाँ पे है आपकी? भुवनेश्वर में है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं और यही जान लीजिए आपकी गवर्नर गणेशी लाल जी हैं, मैंने ऑलरेडी भी आपको बताया हुआ है। वेस्ट बंगाल की राजधानी कहाँ है? कोलकाता में है। गुजरात के बारे में हमने ऑलरेडी बताया, गांधीनगर इसकी राजधानी है। वर्तमान में सीएम है यहाँ के विजय रूपानी जी और यहाँ के राज्यपाल यानी गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत जी हैं। तो ये सारे फैक्ट आपको क्लियर हुए। हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, the country's first centralised air conditioned railway terminal is being built in which city. देश का पहला केंद्रीकृत वातानुकूलित रेलवे टर्मिनल किस शहर में बनाया जा रहा है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आप क्या होगा? बेंगलुरु। ठीक है, बेंगलुरु में बनाया जा रहा है। बेंगलुरु कहाँ पड़ता है? ये कर्नाटका की राजधानी है, यानी हिंदी के लिए हिंदी मीडियम में से क्या कहते हैं? कर्नाटक कहते हैं और इंग्लिश में कर्नाटका इसका एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन होना चाहिए। हैदराबाद जो है वो कहाँ पड़ता है? तेलंगाना की राजधानी है। वर्तमान में यहाँ के सीएम कौन है तेलंगाना के? तो के चंद्रशेखर राव यहाँ के सीएम हैं। और यहाँ के राज्यपाल कौन है? तो डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन है। ठीक है, डॉक्टर तमिलिसाई तमिलिसाई सौंदरराजन जो है यहाँ की क्या है? गवर्नर है। ठीक है, तो ये भी फैक्ट आपको क्लियर हुए। मुंबई के बारे में बात करें तो मुंबई कहाँ पड़ता है? ये कैपिटल है, कहाँ की कैपिटल है? तो ये कैपिटल है आपकी, यूँ कहें कि मुंबई जो है वो महाराष्ट्र की कैपिटल है। ये समर कैपिटल है और विंटर कैपिटल क्या है यहाँ की? नागपुर है। इंदौर के बारे में बात करें तो इंदौर कहाँ इंदौर कहाँ पड़ता है आपका? ये पड़ता है आपका मध्य प्रदेश में। तो ये सारे फैक्ट्स आपको क्लियर होंगे। आपको थोड़ा जानकर थोड़ा सा अजीब सा लगा होगा कि नागपुर के भी बारे में हम क्यों बता रहे हैं। तो नागपुर जो है वहाँ का कैपिटल है, वो विंटर कैपिटल है, ऐसा आपको जानना जरूरी है। और जो भी इससे रिलेटेड फैक्ट्स आप जानते हैं वो आप कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं। तो चलिए हम अपने अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, recently Gandhi is death anniversary is observed on thirtieth of January, in which year Gandhi died. प्रश्न हमसे ये पूछा जा रहा है कि हाल ही में महात्मा गांधी की पुण्यतिथि 30 जनवरी को मनाई गई है, किस वर्ष में महात्मा गांधी की मृत्यु हो गई थी? तो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा आपका 1948। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, आप सबको पता भी। 1948 में महात्मा गांधी जी की मृत्यु हो जाती है और इनकी मृत्यु कहाँ होती है? बिरला हाउस में होती है, जो कि न्यू दिल्ली में पड़ता है। ठीक है, अभी वहाँ पे गांधी स्मृति भी बना दिया गया हुआ है। और इनकी जो हत्या है कह लें तो या असैसिनेशन कह लें तो वो कौन करता है? तो वो करते हैं नाथूराम गॉडसे। ठीक है, वो कौन सा इंसान होता है? वो होता है नाथूराम गॉडसे इंसान होता है। उसका नाम क्या है उस इंसान का? तो Nathuram Godse. It's all right, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, recently which kind of military exercise एमफेक्स 2021 और जस्ट 21 यहाँ पे है, has been organised by India, ठीक है। हाल ही में किस तरह का सैन्य अभ्यास एमफेक्स 21 भारत द्वारा आयोजित किया गया है? तो ये किस तरीके का था? ये ये जो है वो ट्राई एक्सरसाइज था, ठीक है। इसमें आर्मी भी पार्टिसिपेट की थी, नेवी भी पार्टिसिपेट की और एयरफोर्स भी पार्टिसिपेट की। ये कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था अंडमान एंड निकोबार में। किस डेट को हुआ था? तो ये हुआ था 21 से 25 जनवरी तक, ठीक है। कब तक हुआ था? 21 से 25 जनवरी 2021 तक ये हुआ था। इसमें तीनों सेनाएं जो है हमारी वो पार्टिसिपेट की हुई थी। और इसका जो कंडक्शन है या कौन कंडक्ट किया था, तो वो नेवी की थी, लेकिन इसमें तीनों सेनाएं पार्टिसिपेट की थी। और ये कैसा, इसका नेचर कैसा था? तो एक ट्राई एक्सरसाइज था, ठीक है। ये कैसा था? ये ट्राई एक्सरसाइज था। तो चलिए अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, Elon Musk SpaceX created a new world record by launching how many satellites on a single rocket. Elon Musk के स्पेस एक्स के ही के एक ही रॉकेट पर कितने उपग्रह लॉन्च करके एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो कितना है? 143, ठीक है, 143। एलॉन मस्क जो है वो इनकी एक इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने वाली कंपनी भी है जिसका नाम टेस्ला भी है, ठीक है। तो आपको ये भी जानना जरूरी है, ठीक है। और काफ़ी फेमस हैं, आप सबको पता होगा, एक बिलियनर हैं, ये भी सारे फैक्ट आप जानते होंगे इनके बारे में। हम अपने इससे पहले ये रिकॉर्ड जो 104 का था वो किसके पास था? इसरो के पास था। इसरो ने फरवरी 2017 में ये रिकॉर्ड बनाया हुआ था। 104 जो है वो उसने यूँ कहें कि जो सैटेलाइट्स को लॉन्च किया था, ठीक है, एक ही बार में और एक ही रॉकेट से। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, recently which state government has launch Udyam Sarathi app, ठीक है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने उद्यम सारथी ऐप लॉन्च किया हुआ है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो होगा वो आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है। उत्तर प्रदेश के बारे में हमने अभी डिस्कस किया हुआ है, महाराष्ट्र के बारे में भी हमने डिस्कस किया हुआ है। महाराष्ट्र के वर्तमान में सीएम उद्धव ठाकरे हैं और यहाँ के गवर्नर कौन है? तो बी एस के यानी कि भगत सिंह कोश्यारी हैं, ठीक है। बी एस के भगत सिंह कोश्यारी हैं, बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर है। आंध्र प्रदेश के बारे में बात करें, आंध्र प्रदेश में तीन राजधानियाँ हैं। पहला है आपका विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम आपका एग्जीक्यूटिव काउंसिल कैपिटल है। कुरनूल में है तो कुरनूल जो है वो आपका जुडिशियल कैपिटल है। अमरावती जो है वो आपका लेजिस्लेटिव कैपिटल है। ये तीन कैपिटल हैं। वर्तमान में सीएम कौन है? तो वर्तमान में सीएम कौन है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी, ठीक है। वाई एस जगन मोहन रेड्डी जो है वर्तमान में क्या है आपके वहाँ के सीएम है। कहाँ के? आंध्र प्रदेश के सीएम है वाई एस जगन मोहन रेड्डी। और गवर्नर कौन है? तो विश्वभूषण हरिचंदन है, ठीक है। कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। गवर्नर यहाँ के कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन जो है वो वर्तमान में आंध्र प्रदेश के गवर्नर हैं। कर्नाटका की बात की जाए, कर्नाटका की अगर हम बात करें तो कर्नाटका की बात करें तो ये जो है इसकी राजधानी कहाँ पड़ती है? आपकी बेंगलुरु में पड़ती है। इसके वर्तमान में सीएम कौन है? तो बी एस बोमाई यानी बासवराज बोमाई हैं, जिनके बारे में हमने फैक्ट डिटेल जो है वो लास्ट वीडियोज़ में हमने डिस्कस किया हुआ है। और यहाँ के वर्तमान में गवर्नर कौन है? तो ये है थावरचंद गहलोत, यानी टीसी गहलोत जो है यहाँ के वर्तमान में गवर्नर हैं। तो ये भी फैक्ट आपको क्लियर हुआ। हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, recently DRDO has handed over motor bike ambulance Rakshita to whom. हाल में डीआरडीओ ने मोटर बाइक एम्बुलेंस रक्षिता किसे सौंपी है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपको क्या होगा, सीआरपीएफ को सौंपी है, ठीक है। जो मोटर बाइक एम्बुलेंस है यानी कि मोटर बाइक पे ही एम्बुलेंस होगी वो, और उसे किसे सौंपा है डीआरडीओ ने? Central reserve police force in CRPF को। और देखिए डीआरडीओ की स्थापना मैंने पहले भी बताया, मैं एक बार फिर आपको बताता हूँ। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1958 में होती है, ठीक है। इसकी स्थापना कब होती है आपकी? 1958 में होती है, ये आपको जानना जरूरी है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी जी, ठीक है। कौन इसके अध्यक्ष हैं? जी सतीश रेड्डी जी। ये सारे फैक्ट आपको क्लियर हुए। हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, we have observed which Republic Day in 2021। ये आपको क्वेश्चन बहुत ईजी लग रहा होगा, लेकिन बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है। बहुत बार हम ऐसे क्वेश्चंस में मिस्टेक करते हैं, इसलिए हमने ये क्वेश्चन सेट करा हुआ है। तो ये हमारा क्या, ये सेवेंटी थर्ड था, क्या ये 71 था या 72 था? तो the exact answer would be 72 था ये, ठीक है। ये हमारा बहत्तरवां गणतंत्र दिवस था जो हमने 2021 में मनाया हुआ है। It's all right, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। India has secured which rank in global climate risk index release by German Watch NGO. Bharat ने जर्मन वॉच एनजीओ द्वारा जारी ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में कौन सी रैंक हासिल की है? तो भारत ने सातवीं रैंक हासिल की है। और जो टॉप थ्री कंट्रीज हैं वो कौन है? मोजाम्बिक है, आपका जिम्बाब्वे है और बहामास है, ठीक है। मैं रिपीट करता हूँ टॉप थ्री कंट्रीज को, मोजाम्बिक है इसमें, उसके बाद आपका जिम्बाब्वे है और उसी के साथ साथ एक और कंट्री इसमें बहामास। ये तीन कंट्री जो है वो टॉप पे हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। और ये जो है ये जो इंडेक्स जारी कराया था, इस पे जारी किया था कि कौन से देश जो हैं वो ज़्यादा स्टॉर्म से अफेक्टेड हैं, साइक्लोन से अफेक्टेड हैं, इन सब चीज़ों पे ये जारी किया जाता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Recently ministry of road transport has decided to impose which tax. हाल ही में सड़क परिवहन मंत्रालय ने किस टैक्स को लगाने का फैसला किया है? तो the answer would be green tax, ठीक है। अब ग्रीन टैक्स के बारे में थोड़ा जान लीजिए कि जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हैं, ठीक है, जो यानी कि ट्रांसपोर्ट के व्हीकल्स हैं और जो पर्सनल व्हीकल्स हैं, दोनों के लिए अलग अलग नियम हैं या रूल्स हैं। अब जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हैं वो आठ साल के बाद जब अपना फिटनेस रिन्यूअल कराने जाएंगे तो उनको ये ग्रीन टैक्स देना पड़ेगा। जो पर्सनल व्हीकल्स हैं, जैसे किसी की कार हुई पर्सनल व्हीकल में, तो वो जो है पंद्रह वर्ष के बाद जब अपने सर्टिफिकेट का यूँ कहें कि रिन्यूअल कराने जाएंगे, सर्टिफिकेट यानी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो होता है किसी भी गाड़ी का, किसी भी व्हीकल का, तो जब पंद्रह वर्ष बाद जो है वो फिफ्टीन ईयर्स बाद जब उसका रिन्यूअल कराने जाएंगे जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, तो उस टाइम पे उनको क्या देना पड़ेगा, ग्रीन टैक्स आपको देना पड़ेगा, ठीक है। It's all right, ये सारी चीज़ें आपको जो है वो क्लियर हो गई होंगी। और ये आपको जानना बहुत ज़रूरी नहीं है, बट आप एज अ जनरल इन्फॉर्मेशन जान सकते हैं। और जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स पे वो कितना लगेगा, तो वो आपका जो रोड टैक्स होता है ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स का, उसका 10 से 25% तक जो है वो ग्रीन टैक्स लगेगा। तो ये सारे फैक्टर है, लेकिन आप बस ये जान के रखिए ग्रीन टैक्स का नाम और कौन लगा रहा है इसे, मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट, और इसके मिनिस्टर कौन है, नितिन गडकरी जी, ठीक है। कौन है इसके मिनिस्टर, तो वो है नितिन गडकरी जी, ये भी आपको जानना जरूरी है। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है which space agency has launched Falcon 9 rocket and set the world record. किस अंतरिक्ष एजेंसी ने फॉल्कन 9 रॉकेट लॉन्च किया है और विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो इसका आंसर क्या होगा आपका, स्पेस एक्स होगा, स्पेस एक्स होगा, जिसका अभी हमने जिक्र किया है पहले, जो वर्ल्ड रिकॉर्ड बना चुकी है आपका एक ही सैटेलाइट से, एक ही रॉकेट से एक सौ तिरालीस सैटेलाइट लॉन्च करने की। और वो सैटेलाइट था या नहीं अभी आप बिल्कुल कंफर्म हो जाएंगे, आपको मैं दिखा भी देता हूँ मैं किस क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे हम बात कर रहे थे how many satellites on a single rocket, इसी क्वेश्चन की हम बात कर रहे थे, तो आप सब बिल्कुल क्लियर भी हो गए होंगे। तो अभी यहाँ आप देख सकते हैं इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा, स्पेस एक्स होगा आपका। और ये आप जान के रखिए कि जो नासा है वो उसका मैंने लास्ट वीडियो में बताया हुआ, नासा का फुल फॉर्म है national aeronautics and space administration, इसका फुल फॉर्म है। इसका फुल फॉर्म क्या है आपका, national aeronautics and space administration. इसका यूँ कहें स्थापना एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी, तो इसकी स्थापना एस्टेब्लिशमेंट होती है उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को, ठीक है, उनतीस जुलाई अंठावन को, ठीक है, उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को इसकी स्टैब्लिशमेंट होती है। इसरो का स्टैब्लिशमेंट कब होता है, मैंने अभी भी वीडियो में स्टार्टिंग में बताया, पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को, ठीक है, यानी कि फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1969 को। जैक्सा क्या है, ये जापान की एरोस्पेस एजेंसी है, जिसका फुल फॉर्म है जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी। इसकी स्थापना एक अक्टूबर 2003 को हुई थी, ठीक है। It's all right fine. अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन होगा आपका, in which of the following city Tesla has decided to set up their research and development centre. तो ये कहाँ पे बात की जा रही है, तो ये बेंगलुरु में बात की जा रही है, बेंगलुरु में बात की जा रही है ये। और यहाँ पे बेंगलुरु के स्पेलिंग में बी ई रहेगा, इट्स ऑल राइट फाइन है। और यहाँ पे ये टेस्ला जो बात कर रही है कि वो अपना रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो है वो सेंटर वो स्टैब्लिश करेगी, ठीक है, इट्स ऑल राइट। और बेंगलुरु को ही जो है वो किस नाम से जाना जाता है, तो बेंगलुरु को जो है वो सिलिकॉन वैली के नाम से भी जाना जाता है। और इसी के साथ साथ बेंगलुरु को जो है वो यूँ कहें कि स्पेस सिटी के नाम से भी जाना जाता है। और इसरो का हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे है, आप मुझे फिर से एक बार कमेंट में बताएंगे, और पॉसिबली मुझे आप उसके बारे में थोड़ा डिटेल भी लिखेंगे, क्योंकि इसरो के से क्वेश्चन बार बार आते रहते हैं, तो आप मुझे एग्जैक्ट आंसर बताएंगे इसरो का, यूँ कहें कि इसरो के बारे में जो भी डिटेल्स आपको पता है वो सारे लिखिए, जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। चेन्नई के बारे में बात करते हैं हम। चेन्नई जो है वो तमिलनाडु की राजधानी है, और यहाँ के वर्तमान में यूँ कहें कि तमिलनाडु के सीएम कौन है, तो वो कौन है, एम के स्टालिन, मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। और इसी के साथ साथ आप ये भी जानिए कि यहाँ के गवर्नर कौन है, तो बनवारी लाल पुरोहित जी हैं। हैदराबाद के बारे में बात करें तो हैदराबाद की यूँ कह लीजिए आपकी तेलंगाना है, मैंने ऑलरेडी बताया है, यानी कि हैदराबाद कहाँ पड़ता है, तेलंगाना में, तेलंगाना की राजधानी है ये। यहाँ के सीएम के चंद्रशेखर राव जी हैं और यहाँ की जो गवर्नर हैं तमिलिसाई सुंदरा राजन हैं, ठीक है। ये सारे फैक्ट आपके क्लियर हो गए। दिल्ली के बारे में बात करें तो दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं या सीएम आपको पता होगा अरविंद केजरीवाल जी हैं, और दिल्ली के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो कौन है, अनिल बैजल जी हैं। तो ये सारे फैक्ट क्लियर हुए। मैं आपको फिर याद दिला देता हूँ, इसरो के बारे में आप जो भी जानते हैं वो कमेंट बॉक्स में लिखिए। एक बार फिर से मैं आपको कह रहा हूँ, because इससे क्वेश्चन आते ही रहते हैं हमेशा एग्जाम्स में, तो आप चीज़ों को जितनी बार लिखेंगे उतने ही आपको अच्छे तरीके से क्लियर होगी। आगे चलते हैं। Recently which country hosted the one planet summit 2021 with World Bank and UN, ठीक है। हाल ही में किस देश ने विश्व बैंक और संयुक्त राष्ट्र के साथ एक ग्रह शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? तो इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा आपका, फ्रांस होगा। फ्रांस की राजधानी कहाँ पे है, पेरिस में, और पेरिस है। और इसी के साथ साथ ये भी जानिए कि फ्रांस में ही ईफेल टावर है, और ईफेल टावर कहाँ है ये भी आप मुझे बताएंगे, ठीक है। ईफेल टावर कहाँ है ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इंडिया की राजधानी न्यू दिल्ली है और इसी के साथ साथ जो करेंसी है वो भारतीय रुपया है या इंडियन रुपी है। फ्रांस की जो करेंसी है वो यूरो है, आप सबको पता भी होगा, मैंने ऑलरेडी बताया हुआ भी है। यूएसए की राजधानी या यूँ कहें कि कैपिटल वाशिंगटन डीसी में है और जो करेंसी है यहाँ की यूएसए की डॉलर है, ठीक है। यहाँ रशिया की बात करें, रशिया की राजधानी जो है वो आपका मॉस्को में है और यहाँ की जो यूँ कह लीजिए आप मुद्रा है या फिर करेंसी है वो क्या है आपका, रूबल है, ठीक है, रशियन रूबल है। तो इट्स ऑल राइट, सारे चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ninety fifth question of this series, which country is to develop the line city, a city with no roads cars और a city with no cars roads और कार्बन इमिशंस। कौन सा देश द लाइन सिटी नामक शहर विकसित कर रहा है जिसमें कोई कार, सड़क या कार्बन उत्सर्जन नहीं होगा, ठीक है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो आपका क्या होगा, सऊदी अरबिया होगा। सऊदी अरबिया ऐसा कर रहा है, उसकी राजधानी रियाद में है और वहाँ की करेंसी क्या है, सऊदी रियाल है। ईरान के बारे में बात करें, ईरान की राजधानी आपकी कहाँ पे है, ईरान की राजधानी आपकी तेहरान में, ठीक है। कहाँ पे आपकी राजधानी वहाँ की, तेहरान में, ठीक है। ये भी आपको जानना जरूरी है, तेहरान में है। और वहाँ की जो यूँ कह लीजिए करेंसी है या मुद्रा है वो रियाल है, ठीक है। ये भी फैक्ट आपको क्लियर। यूएसए के बारे में हमने ऑलरेडी बता के रखा हुआ है। यूएई के बारे में अगर हम बात करें तो यूएई के कैपिटल मुझे आप बताएंगे और इसी के साथ मैंने करेंसी आपको ऑलरेडी बता के रखी है और कैपिटल भी बता के रखा है, तो आप मुझे दोनों बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे करेंसी मैं आपकी एक हेल्प कर देता हूँ, यहाँ पे करेंसी दिरहम है, लेकिन आप मुझे कैपिटल बताएंगे, क्या वो अबू धाबी है, क्या वो दुबई है। मैं आपको दो ऑप्शन भी दे देता हूँ, लेकिन आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। इट्स ऑल राइट, हम आगे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, which country launch the first time ever paperless budget in 2021। किस देश ने 2021 में पहली बार पेपरलेस बजट लॉन्च किया? तो वो कोई और देश नहीं है, वो हमारा देश भारत है, इट्स इंडिया, ठीक है। India would be the correct answer of this question. और उसने आ, किस किसने इसको लॉन्च किया है, या फिर यूँ कहें सॉरी लॉन्च, हाँ लॉन्च भी कह सकते हैं, प्रेजेंट भी कह सकते हैं। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो निर्मला सीतारमन जी ने जो है उसको पेश किया था। और वो कंट्री कौन थी? भारत थी। हमारी वर्तमान में फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन जी, ये भी आपको पता होना चाहिए। कब हुआ था? तो ये एक फरवरी, ठीक है, एक फरवरी को हुआ था, एक फरवरी को हुआ था ये two thousand twenty, two thousand twenty one में, ठीक है, एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस को ये हुआ था। आपको एग्जैक्ट चीज़ें पता होंगी, ठीक है। It's all right, हम आगे चलते हैं और चाइना के बारे में बात करें तो चाइना की राजधानी कहाँ पे है? बीजिंग में है। और यहाँ की जो करेंसी वो क्या है? रेनमिनबी है, ठीक है, रेनमिनबी मैंने आपको ऑलरेडी बता के रखा है। यूएसए हमने डिस्कस कर लिया। जापान की राजधानी टोक्यो में है और यहाँ की जो करेंसी है वो येन है, ठीक है। यहाँ करेंसी क्या आपकी येन है। ये सारे फैक्ट आपके क्लियर हो गए। आप ये सारे फैक्ट आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए जानना बहुत ज़रूरी होता है आपके लिए। चलिए आगे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है DRDO associated with which one of the following to develop India's first indigenous machine pistol। निम्नलिखित में से किसके साथ मिलकर डीआरडीओ ने भारत की पहली स्वदेशी मशीन पिस्तौल विकसित की है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आप मुझे ये बताएंगे। इसका एग्जैक्ट आंसर मुझे आप सब कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, लेकिन मैं आपकी हेल्प ही कर देता हूँ फिर से एक बार। तो यहाँ पर जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका? इंडियन आर्मी होगा, ठीक है। एग्जैक्ट आंसर क्या होगा आपका? इंडियन आर्मी ही होगा। तो ये क्वेश्चन पे मैं आपको थोड़ा सा छूट दे देता हूँ, it's all right. और इसरो के बारे में मैंने ऑलरेडी आपसे डिस्कस करा हुआ है, एयरफोर्स के बारे में मैंने भी डिस्कस करा हुआ है, लेकिन फिर मैं आपसे एक बार बताता हूँ कि एयरफोर्स जो है उसकी एयरफोर्स डे कब मनाई जाती है? तो वो आठ अक्टूबर को मनाया जाता है। और वर्तमान में इसके यूँ कहें चीफ कौन है? तो वो वो कौन है? राकेश सिंह भदौरिया हैं, ठीक है, राकेश सिंह भदौरिया हैं। ये भी फैक्ट आपको क्लियर होना चाहिए। इंडियन आर्मी के बारे में मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है कि पंद्रह जनवरी को इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है और इसके प्रमुख कौन है वर्तमान में? तो मनोज मुकुंद नरवाने जी जो है वर्तमान में हमारे आर्मी के प्रमुख हैं। नेवी डे कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को मनाया जाता है नेवी डे, और नेवी डे चार दिसंबर को मनाया जाता है। और ये जो है वर्तमान में नेवी के प्रमुख कौन है? तो मैंने ये भी बताया हुआ है आप सबको, तो करमवीर सिंह जी जो है वर्तमान में नेवी के प्रमुख हैं। और इसरो के प्रमुख कौन है? डॉक्टर के सिवन, ये भी आपको ऑलरेडी क्लियर है। हम अपने अट्ठानवे क्वेश्चन की तरफ हैं। Recently which state launch one school one IAS scheme for financially weak students, ठीक है। हाल ही में किस राज्य ने आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों के लिए वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो आपका क्या होगा? केरला, ठीक है। एग्जैक्ट आंसर आपका क्या होगा? केरल सरकार ने ऐसा किया हुआ है, ठीक है। कौन सी गवर्नमेंट है वो? केरल गवर्नमेंट ने किया है। और ये बहुत बेहतर स्कीम है, आप सब देख ही सकते हैं कितना आपको सुन के बेहतर लग रहा होगा। वन स्कूल वन आईएएस के बारे में बात की जा रही है, जो बच्चे फाइनेंशियली वीक हैं उनको सपोर्ट करा जाएगा। और यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? पिनराई विजयन है। गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान है। गुजरात के बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, महाराष्ट्र के बारे में डिस्कस किया है, राजस्थान के बारे में डिस्कस किया है कि यहाँ के वर्तमान में सीएम कौन है? अशोक गहलोत जी हैं जो, और यहाँ के गवर्नर हैं वो कलराज मिश्रा हैं, ठीक है, कलराज मिश्रा हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। और यहाँ के बारे में बात करें, यहाँ की राजधानी कहाँ है, तो जयपुर में है, ठीक है, जो राजस्थान की राजधानी है, कैपिटल है, वो जयपुर में है। इट्स ऑल राइट। हमारा नाइन्टी नाइन्थ क्वेश्चन है सीरीज़ का। Recently Marlon Samuels announce his retirement, he is associated with which sport. हाल ही में मार्लन सैमुअल्स ने अपनी सेना सेवानिवृत्ति की घोषणा की, वह किस खेल से जुड़े हैं? तो वो क्रिकेट से संबंधित हैं। और जो लोग क्रिकेट के बिल्कुल आ, कह सकते हैं कि यूँ थोड़े से इनफॉर्मल वे में तो दीवाने हैं या बहुत अच्छे से क्रिकेट देखते हैं, तो आप सब कमेंट बॉक्स में बताएंगे कौन बेहतर तरीके से क्रिकेट देखते हैं, तो उनको ये पता होगा। ये जमैका के रहने वाले थे और वेस्ट इंडीज़ जो कि अब विंडीज़ के नाम से जाना जाता था उसकी तरफ से ये क्रिकेट खेलते थे और एक बहुत बेहतर ऑलराउंडर्स में इनकी एक काउंटिंग होती है, गिनती होती है। तो चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, recently India and US extended nuclear energy partnership for how many years. हाल ही में भारत और अमेरिका ने परमाणु ऊर्जा साझेदारी को कितने वर्षों के लिए बढ़ाया? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो आपको कितना है, टेन ईयर्स के लिए बढ़ा दिया हुआ है, ठीक है, दस वर्षों के लिए आगे बढ़ा दिया हुआ है। सो ये थे हमारे आज के बीस प्रश्न और इस सीरीज़ के अब तक हंड्रेड क्वेश्चन हो चुके हैं। मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि आप इस सीरीज़ को बिल्कुल बेहतर तरीके से फॉलो कर रहे होंगे और कहीं ना कहीं आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। तो टिल देन खुश रहिए, पढ़ते रहिए। और इसी के साथ साथ मैं बताना चाहूँगा कि आप पीडीएफ कैसे अवेल कर सकते हैं। तो पीडीएफ आप BHU पाठशाला ऐप पर जाएंगे, वहाँ पे फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन है, वहाँ पे ऐसा ही करके पीडीएफ पूरा अपलोड रहेगा। एज अ प्रैक्टिस इसको आप पीडीएफ के थ्रू जा सकते हैं। और यहाँ पे जैसे ही लास्ट जो पीडीएफ का जो लास्ट स्लाइड आएगा या लास्ट पेज आएगा तो वहाँ पे कुछ ऐसा सीन दिखेगा आपको, और वहाँ पे आप इसी लिंक जो दिया, जैसे मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पार्ट फोर लिखा हुआ है, तो जैसे ही आप इस लिंक पे पूरे पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे यूट्यूब पे जो वीडियो है इस पे आपको डायरेक्ट कर दिया जाएगा और यहाँ पे आप आके पूरी डिटेल्ड वे में सॉल्यूशन एंड एक्सप्लेनेशन देख पाएंगे। तो टिल देन खुश रहिए, पढ़ते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करिए। अगर पेड कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं या प्रीमियम कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करें। तब तक के लिए खुश रहिए, पढ़ते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।